भगतो जब आप मेहदीपूर गए होंगे तो आप मेंसे बहुत से भगतों ने देखा होगा कि वहाँ मंदिर के रेलिंग में अनेक ताले लटके हुए आपने अवस्य देखे होंगे और भगतो ये ताले छोटे से बरे लगबग हर साइज में हजारों के संक्या में वहाँ लटके हुए देखे होंगे तो भगतो क्या आप इन तालों के लटके होने का कारण जानते हैं अगर नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में आप बने रहे हैं सुरू से एंड तक भगतो ताले के रहस से जानने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देए अगर चाइनल पे आप नए हैं तो सस्क्राइब भी कर ले तो आईए भगतो बाला जी मंदिर के बाहर रेलिंग पर ताले क्यूं लगाए जाते हैं ये हम जान लेते हैं भगतो मंदिर के बाहर लगी रेलिंग पर लटके तालो का रहस यह है कि सिरी मेधी पूर बाला जी मंदिर में उपरी बादा से पिरित बेगती अपनी संकट संबंदी समस्याओं के छुटकारा के लिए ताले को यहां लगाते हैं भगतो आपको बता दें कि तालो को यहां लगाने का मुख ये कारण सिर्फ अपने संकटो को बांदने का होता है भगतो इसका मतलब यह नहीं है कि पिरित बेगती ताला लगा कर संकट मुक्त हो जाता है भग तो ताला लगाने का मतलब यहा है कि संकटों को आगे बढ़ने से रोकना, भग तो ऐसे माना जाता है कि संकट को तालों में बांदने से अधित तोर पे लाब होता है तो आईए भग्तो ये भी आपको बता दें कि तालों में संकट को कैसे बांदे जाते हैं तो भग्तों मेहदीपूर बाला जी मंदिर के महंत जी या पूजारी जी जिन पर बाला जी महराज की सक्ति आती हो उनसे पीरित बेक्ती जाकर संपर्ग करते हैं और तालों के माध्यम से अपने संकटों का बंधन करवाते हैं भाग तो जो बेक्ती अलग सहरों से आते हैं और जिस गद्धी से जूरे होते हैं वो अपने महंत जी जिन पर बाला जी महाराज के दूत महाराज आते हैं या सक्ती आती है वह महंत जी या महाराज जी उन तालों का बंधन करवा कर संकट बंधवा देते हैं भाग तो इस परकार से तालों के संकट को बांदा जाता है लेकिन भाग तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि यह अभयवस्ता सिर्फ गुरू के मार्क दर्शन में ही की जाती है अपनी इक्षा से ना करें भाग तो ऐसे ना करें कि ताला खड़ी दें और खुछ से जाकर ता तला लगाया जाता है और लापरापत किया जा सकता है भगतो आपको ऐसे भी पुजारी मिलेंगे जो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे की मान करेंगे उन पुजारीयों से आप बचके रहें और सीधा आप मंदिर कड़याले में संपर्गे करें सिरी मेहदीपुर बाला जी आप सभी भक्तों के कस्टों को दूर करें तो प्रेम से बोले सिरी बाला जी महराज की जै